सुप्रभात बच्चों, आज हम कक्षा तृतीय का पाठ भोलू भुलक्कड़ पढ़ने जा रहे हैं, जो कि इस प्रकार है। इस पाठ में एक बच्चा है भोलू, जिसे भूलने की आदत है। ये भोलू है। इसकी भूलने की आदत पे ही बाकी बच्चे इसे चिढ़ाते हैं। ये बच्चे भोलू को चिढ़ा रहे हैं। क्या कहकर चिढ़ाते हैं? अक्कड़ बक्कड़ भूल भुलक्कड़, मांगो लोटा लाते लक्कड़। भोलू के भूलने के किस्से इस प्रकार हैं। एक दिन की बात है, भोलू की माँ भोलू को कह रही है, मुझे एक बाल्टी पानी ला दो, फिर स्कूल चले जाना। अच्छा माँ, मैं अभी पानी लाता हूँ। भोलू पानी लेने चला जाता है, लेकिन रास्ते में भी क्या देखता है कि दो मुर्गे आपस में झगड़ रहे हैं। अरे, ये मुर्गे लड़ क्यों रहे हैं? उन्हें झगड़ता देखकर भोलू भूल जाता है कि वो पानी लेने जा रहा था। अरे, स्कूल का समय हो गया, भागो, क्योंकि रास्ते में ही स्कूल का घंटा बज जाता था, टन टन टन। भोलू भूल जाता है और वो बाल्टी लेकर ही स्कूल चला जाता है। लगता है भोलू फिर कुछ भूल गया। स्कूल पहुंचने पर, भोलू, यह बाल्टी क्यों लाए हो? क्या किताब लाए हो? अरे मास्टर जी, मैं तो बस्ता लाना भूल गया। भोलू को देखकर सब बच्चे हंसने लगे। वह एक साथ बोले, भोलू भुलक्कड़ खा गए क्यों चक्कर। इस प्रकार अब भोलू के भूलने का दूसरा किस्सा सुनो। भोलू की माँ भोलू को कह रही है, भोलू जरा छप्पर से उपले ले आना। लाया माँ उपले। उपले पाथियों को कहते हैं, जो कि आपके घरों में भी हैं, पाथियाँ होती हैं ना, देखी हैं आप सबने। भोलू मुंडेर पर चढ़ा तो उसने देखा, कितनी प्यारी चिड़िया है, यह अपने बच्चों को उड़ना सिखा रही है। भोलू को लगा कि मैं भी चिड़िया की तरह उड़ सकता हूँ। भोलू कहाँ रह गए, जल्दी आओ। ओहो, मैं तो चिड़िया नहीं हूँ। भोलू ने चिड़िया की तरह बाहों को फैला फैलाकर उड़ने की कोशिश की, लेकिन वो गिर गया, क्योंकि वो समझने लगा कि मैं भी एक चिड़िया हूँ और उड़ सकता हूँ। अरे मेरे भोलू भुलक्कड़, माँ क्या करूँ, मैं तो सब कुछ भूल जाता हूँ। तुम अपनी कमीज में एक गांठ लगा लो, इसे देखते ही तुम्हें सब याद आ जाएगा। भोलू ऐसा ही करता है। भोलू अपनी कमीज़ पर एक गांठ लगा लेता है। भोलू गांठ पर हाथ रख के जल्दी जल्दी जा रहा है। उसकी माँ ने उसे पालक लेने के लिए भेजा है। अरे यह मेरे सिर पर क्या आ टपका, यह तो आम है। भोलू मेरे लिए आम तोड़ दो, ये लड़कियां भोलू को कह रही हैं।
भोलू, एक मुझे भी दे दो, ये लो, अब और आम नहीं है मेरे पास। तभी उसका हाथ कमीज की गांठ पर जा पड़ा। पालक, भोलू को याद आया कि उसकी माँ ने तो उसे पालक लेने के लिए भेजा था। बच्चों, यह वर्कशीट मैं आपके कक्षा ग्रुप में भेज रही हूँ, जिसमें मैंने पहले ये पूरा पाठ आपको भेजा है। इन पेजों को पढ़कर आपने इन प्रश्नों के उत्तर देने हैं। भोलू बाल्टी लेकर कहाँ गया? भोलू बाल्टी लेकर स्कूल गया। आपने शब्द, एक शब्द में उत्तर नहीं देने, इन सभी प्रश्नों के उत्तर आपने वाक्य में देने हैं। और पाठ में आए, ये पांचवा प्रश्न देखो आप, पाठ में आए कोई पांच संज्ञा शब्द। संज्ञा शब्द जैसे भोलू, बाल्टी, बस्ता, कोई भी पांच शब्द आपने लिखने हैं और उनके वाक्य भी बनाने हैं। और अंत में ये जो प्रश्न है छठा, इसमें आपने लिखना है कि यदि आपको भोलू की तरह, चिड़िया की तरह पंख मिल जाएं तो आप क्या करोगे। आपने कोई पांच पंक्तियाँ लिखनी हैं कि यदि आपको चिड़िया की तरह पंख मिल जाएं तो आप क्या करेंगे। यह प्रश्न कल्पना पर आधारित है। आपने अपनी कल्पना लिखनी है कि आप क्या-क्या करोगे। धन्यवाद।